हेलो एवरीवन, मैं शेफाली आप सभी का वेलकम करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल shaifali ki duniya में। आप लोग कैसे हैं? आई होप सब फिट एंड फाइन होंगे। तो गाइज़ navratri आ रहे हैं तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ mata Rani के लिए बहुत ही प्रिटी सा lahnga, जिसको आप बिना सिलाई मशीन के, बिना अस्तर के और बिना बहुत ही ज़्यादा ताम झाम किए बने बना सकते हैं। तो देखिए mata Rani के लहंगे की लंबाई मैं बता देती हूँ। लंबाई यहाँ पर मैं बना रही हूँ mata Rani के लिए सात पॉइंट दो इंच, यानी कि सेवन पॉइंट टू इंच की लंबाई रहेगी हमारे लहंगे की। तो लहंगे की लंबाई आप अपनी mata Rani की मूर्ति के हिसाब से बना सकते हैं, जो भी आपकी mata Rani की लेंथ हो, क्योंकि देखिए हर मूर्ति की साइज अलग-अलग आता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग बना लीजिए। और चौड़ाई यहाँ पे जो कपड़े की मैं ले रही हूँ वो पूरे एक मीटर, जो हमारा इंची टेप होता है ना, तो डेढ़ मीटर का होता है, तो पूरा इंची टेप बराबर है और तीन इंच एक्स्ट्रा है। तो जब भी हम नेट का फैब्रिक लेते हैं तो उसमें अर्ज ज़्यादा होती है, तो अर्ज के हिसाब से इसमें काफ़ी अच्छा कपड़ा है। अगर आप ज़्यादा और घना चाहते हैं lahnga और फ्रिल वाला चाहते हैं तो इसमें दो पीस या फिर एक आधा पीस टुकड़ा और भी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं सिर्फ इतना ही ले रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए सुई धागे की मदद से ही मैं पूरा lahnga तैयार करूँगी। तो यहाँ पर मैंने सुई में डबल धागा ले लिया है और देखिए बहुत ही छोटी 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 चुन्नटें सी हमें इसमें भरनी है। ज़्यादा बड़ी करेंगे तो वो फ्रिल अच्छी नहीं लगेगी, तो हमें छोटे छोटे बहुत ही पास पास से टाँके लगाने हैं। तो देखिए जल्दी जल्दी से मैं सारे में टाँके लगा लेती हूँ और उसके बाद आपको दिखाती हूँ कि आगे क्या करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमने इस तरह से इसको भर लिया है, अपने धागे सुई धागे से सारी चुन्नटें भर ली हैं, लेकिन अभी हमने सुई मतलब कट नहीं किया है धागा। तो कट करने से पहले हम क्या करेंगे, अपने mata Rani की कमर के नाप ले लेंगे। तो हम यहाँ पर बनाएँगे पाँच इंच की कमर। तो देखिए पाँच इंच में करेक्ट आ रहा है, तो धागा हमें इतना ही लेना है, ऊपर उतना ही धागा करना है जितना हमारे mata Rani की कमर है, क्योंकि ये तो बहुत ही टाइट, मतलब अगर हम खींच देंगे तो बहुत कम जगह पे आ जाएगा और ज़्यादा रखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा ढीला ढाला सा ऊपर से लगेगा। तो यहाँ पर सिर्फ पाँच इंच हमें करना था, तो उतना करने के बाद फिर हमने धागे को दो तीन बार नाट नॉट लगाकर कट कर दिया है, ठीक है। और अब देखिए हम नीचे की भी फ्रिल को सेट कर लेते हैं, क्योंकि हमें जितना भी नीचे का घेर चाहिए mata Rani के लहंगे का शेप जिससे कि अच्छा दिखे सामने से, तो बस उतनी ही लेंगे। बहुत ज़्यादा मतलब फूला फूला सा और बिखरा बिखरा वो नहीं अच्छा लगेगा, तो हम सेट कर लेते हैं। सेट करने के बाद देखिए इस तरह से मैंने रखा है और नीचे से आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए ऊपर से एक सुई धागे की मदद से ही इसमें एक सिलाई लगा देनी है। सुई धागे से ही देखिए मैं लगा रही हूँ। और यहाँ पर भी बारीक बारीक जगह मतलब बारीक बारीक टाँके लेने हैं।
जो हमारी नीचे की भी फ्रिल होगी वो छोटे छोटे टुकड़े मतलब पीस में बनेगी तो बहुत ही प्यारी लगेगी। ज़्यादा ज़्यादा बड़े बड़े धागे मतलब कपड़ा ले लेंगे दूर दूर पे टाँके ले लेंगे तो वो अच्छी नहीं लगती है देखने में। तो छोटे छोटे टाँके लेने हैं इस तरीके से पास पास घने घने और बहुत ही अच्छी सी यहाँ पर फ्रिल तैयार करनी है। तो देखिए सारे में मैं लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि कैसे आगे करना है। और नीचे थोड़ा सा मतलब बिल्कुल नीचे से इसलिए नहीं किया है ताकि देखिए आगे जब आप देखेंगे ना तो समझ पाएंगे कि मैंने ऐसा क्यों नहीं किया है। ये देखिए पहले मैं भर लेती हूँ सारे में और ये जल्दी जल्दी से बस इस तरह से, और सच में गाइस मिनटों में बन जाता है और बहुत ही प्यारा लगता है इस तरीके के लहंगा। तो mata Rani के नौ, नौ दिन आ रहे हैं, नौ तरह के आपको लहंगे बताऊंगी मैं, सिखाऊंगी। जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता जाएगा मैं आपके साथ शेयर करते जाऊंगी वीडियो। और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, मेरे चैनल पर आपको तो कई तरह के वीडियो देखने को मिलते रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से सेट कर लेंगे हम अपने चुन्नटों को। कहीं मतलब ऐसा होता है ना कि बहुत ज़्यादा एक जगह बहुत सारी समेट हो जाती हैं और कहीं कहीं कपड़ा एकदम खुला खुला सा दिखता है, तो अच्छे से पहले हम सेट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बराबर बराबर, जो कि देखने में भी अच्छा लगेगा। और हमें नीचे अपने mata Rani के लहंगे का घेर कितना चाहिए उस हिसाब से ही हमें करना है। तो धागा भी कट नहीं है तो जितना चाहें उतना घटा बढ़ा यहाँ पर सकते हैं, तो इसलिए पहले मैं इस तरह से सेट कर लेती हूँ। तो देखिए सेट करने के बाद इसमें नीचे की जो चौड़ाई है वो कितनी आ रही है, तेरह इंच। तो तेरह इंच करने के बाद जो है ना लहंगे का शेप अच्छा दिख रहा है। तो यहाँ पर बस इतने में ही टाँके लगा देंगे, गांठ लगा देंगे तीन चार बार जाके ये खुले नहीं, और इसको कट कर देंगे। तो देखिए और अब यहाँ पे जहाँ से हमने अपने सुई धागे से सिलाई की हुई है वहीं पे एक रेड कलर की ये स्टोर स्टार वाली सॉरी सितारों वाली लेस ये इस तरह से लगा देंगे। लेस देखिए आप अपनी पसंद के हिसाब से भी लगा सकते हैं, मुझे ये वाली ज़्यादा अच्छी लग रही है तो मैं ये लगा रही हूँ। और रेड और येलो का कॉम्बिनेशन तो हमेशा ही से सुपर हिट रहा है, तो बस यहाँ पर रेड कलर की लेस देखिए सारे में लगा दी है। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक साटन का रिबन, आप चाहे तो गोल्डन कलर की जो डोरी आती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये छः छः इंच की दो स्ट्रिप हमें चाहिए, तो मैं कट कर लेती हूँ। देखिए छः छः इंच की दो स्ट्रिप मैंने कट कर ली है। इतनी स्ट्रिप कट करनी है कि जैसे कि पीछे जो है हम अपने mata Rani को बांध सकें अपना लहंगा। अगर आपको जितना ठीक लगे बांधने के हिसाब से उतने यहाँ पर कट करके और दोनों साइड पे कमर पे इसको ज्वाइंट कर देना है। अगर आपकी mata Rani की कमर ज़्यादा वैसी है तो आप थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए, जितना आपको बांधने में ईजिली हो उतना कर लें। और दोनों साइड देखिए मैंने लगाने के बाद ऊपर साइड कमर पे भी यही रेड कलर की लेस को अटैच कर दूंगी। और सुई धागे से बहुत ही जल्दी फटाफट ये काम हो जाता है, दिक्कत बिल्कुल नहीं होती है और टाइम भी वेस्ट नहीं होता है। तो देखिए लगा लेती हूँ, उसके बाद दिखाती हूँ।
तो यहाँ पर देखिए लहंगा ऑलमोस्ट रेडी है। इसको आप चाहें तो एक तरह से समझ सकते हैं ये बेस है, आप जितना चाहें उतना डेकोरेट कर सकते हैं। तरह तरह के फ्लावर आ रहे हैं मार्केट में, उससे भी सजा सकते हैं, कुछ स्टोन स्टार लगाकर भी इसको डेकोरेट कर सकते हैं। लेकिन आज मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से इसको डेकोरेट करना सिखा रही हूँ। तो देखिए जो लेस हमने यूज़ की है नीचे और ऊपर, उसी लेस से आज मैं आपको फ्लावर बनाकर इसको देखो दिखाऊँगी और इसी से अपने लहंगे को डेकोरेट करना है। तो यहाँ पर मैं देख रही थी कि कितनी लेस में कितना बड़ा फ्लावर तैयार होगा और सेम साइज़ के फ्लावर हमारे बने। तो पहले हम इसे कट कर लेते हैं लेस को। देखिए दस रुपये मीटर ये लेस मिल जाती है कहीं कहीं मार्केटों में, तो बहुत ही और भी कम में मिल जाती है जो थोक रेट की मार्केटें होती हैं। ये लोकल शॉप से ऐसे मैंने ली थी तो दस रुपये मीटर मिल गई थी और दस रुपये की एक मीटर लेस में तो ढेर सारे फ्लावर इसके बन जाएंगे। तो इस तरीके से देखिए सुई की मदद से ही मैं एक फ्लावर बना ले रही हूँ और इस फ्लावर को पूरा डिटेल में भी बनाना मैं सिखाऊंगी आप लोगों को। तो अभी तो यहाँ पे मैं फटाफट से बना रही हूँ। तो देखिए इस तरह से एक फ्लावर तैयार हो गया, कितना प्यारा लग रहा है, लग नहीं रहा ना कि घर का बना है। और डेकोरेशन मतलब कहीं भी आप इसको डेकोरेशन करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, अपने साड़ी कपड़ों में भी लगा सकते हैं इस तरह के फ्लावर बना के। तो इस तरह से देखिए कहीं कहीं पे दूर दूर पे बस इसे लगा दूंगी। तो मैं फटाफट से लगा के आपको दिखाती हूँ, पहले फ्लावर बना लेती हूँ। तो देखिए रेडी हो चुका है हमारा mata Rani ka lahnga। सुई धागे की मदद से सिर्फ बनाया है हमने। और देखिए कितने कम रेट में सिर्फ ये दस रुपए की लेस से कितने अच्छे फ्लावर भी तैयार हो चुके हैं। तो आज का वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बता दीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। मिलती हूँ अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता।